यहां हमारे सामने एक कलेंडर बना हुआ है, इस कलेंडर को हमें बिना कॉपी-पेस्ट की सायता से होरिजेंटल से बर्टिकल या बर्टिकल से होरिजेंटल बना न आघुत, तो क्या करेंगे इसके लिए सरसे पहले इस calendar को यहां से select कर लीजिए select करने के बाद में क्या करना है control के साथ में शी बटन को प्रेस करना है यहां इसको copy करना और यहां पर कज़र को कहीं भी रख दीजिए blank इस्तान पर और यहां से mouse का Sunday, Monday से लेकर के Saturday तक और यहां आपको उपर से नीचे तक दिख रहे हैं देखिए Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और Saturday इस तरह से अगर आपको यहां से row को insert करना है तो row को insert करने के लिए सबसे बढ़े row को select कीजिए select करने के बाद में Ctrl, Shift के साथ में प्लस बटन को प्रेस कीजिए तो देखिए यहां पर row insert होकर के तियार होगी फिर से आपको row insert करने है फिर से आपको Ctrl, Shift के साथ में प्रेस कर दीजिए ऐसे तो यहां से एक और कॉलन बन करके त्यार हो गए अगर आपको इन कॉलन को यहां से डिलीट करना है तो डिलीट करने के लिए इन कॉलन को यहां से सलेक्ट कीजिए सलेक्ट करने के बाद में कंट्रोल के साथ में माइनस बटन को प्रेस कर दीजिए दे उमीद है आपको अमारे ये वीडियो पसंद आया होगा इसी प्रकार से मैं आपके लिए और भी शानदार वीडियो लेकर आता रहूँगा तब तक के लिए जैहिन बंदे मात्रम